Good morning students. Students, आज हम अपनी हिंदी की क्लास में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द करेंगे, ठीक है? तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी कि कम शब्दों में बात करना एक कला होती है और इससे बात आसानी से समझ में आ जाती है। तो हम क्या करेंगे, आज अनेक शब्द के लिए एक शब्द करेंगे। तो इसका अर्थ यह है कि भाषा को सरल और प्रभावी बनाने के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। यानी बहुत बड़ी बात कह के उसका अर्थ छोटी बात में समझ आ जाना ही अनेक शब्द के लिए एक शब्द होता है। कुछ शब्द है मैं आपको करवा रही हूँ, तो ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट्स। जैसे चित्र बनाने वाला, चित्र बनाने वाला चित्रकार, यानी चित्र बनाने वाला कौन हुआ? चित्रकार। तो ये एक शब्द में इसका आंसर आ गया। दूसरा देखिए, गाना गाने वाला, गाना गाने वाला कौन होता है? गायक। गाना गाने वाला कौन होता है? गायक। देश की रक्षा करने वाला सैनिक, खेती करने वाला किसान, ईश्वर में विश्वास रखने वाला नास्तिक, ईश्वर में विश्वास ईश्वर ईश्वर में विश्वास न रखने वाला होता है नास्तिक, और ईश्वर में विश्वास रखने वाला होता है आस्तिक। जो पढ़ाता है अध्यापक, जिसकी तबीयत ठीक न हो बीमार, दया करने वाला दयालु, जो भारत का रहने वाला हो भारतीय। तो स्टूडेंट्स, आपको ये समझ में आया होगा। आज हमने लेसन करा है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। मुझे आशा है सभी स्टूडेंट्स को समझ आ गया होगा। आप सभी स्टूडेंट्स ने इसे लर्न भी करना है और अपनी कॉपी में राइट भी करना है। तो thank you students, have a nice day.